असलाम वालेकुम वरहमतुल्लाही वबरकातूर। मैं आप अमां भुटां से अगदन माती चाहता हूँ कि ये पुड़ी ताधिर होगे है। मिचला आप देना किसी भुटावलट के जना हम मिचला प्रोग्रम टादस करें। असलाम वालेकुम वरहमतुल्लाही वबरकातूर। मैं अल्ला का शुकर अदर करते हुए इस प्रोग्रम का इंतबा करता हूँ। मैं अब्दुर्जा इस प्रोग्रम का नाजिन होने की हैसियत से जनाब वीर मोतेशाम अलीख खान और आप तमाम मर्दों खावातीन का तहे दिल से फैर बंदन करता हूँ। अब मैं आपको अलिव अललिसान इस्लामिक पॉंडेशन का मुटतसर सा तारुख देता चलूँ। अलिव अललिसान इस्लामिक पॉंडेशन कई सारे दीनी इसलाही और पलाही कास को अंजाम देता है। जिन में दीनी बयाना, वरक्शॉप्स, ब्लैंकेट, रेशन, फुट डिस्टिबूशन शुमार है अब मैं मुकर्र जनाम मीर मोतेशाम अली खान का मुफतसर सा तारुख आपको देता चलो मीर मोतेशाम अली खान ने सन 2007 में मजल मेनिया बॉड़ी बिलिग चैंपियंशिप में दूसरा दर्जा यानि सिल्वर मेडल हासिल किया है आप हिंदुस्तान की जानी मानी शक्सियतों में शुमार है आप हैद्रवाद में नौजवानों को उभारते हैं कि वो अपने आपको जिस्मानी और रुहानी तोर पर मजबूत करे अब मैं बिना किसी ताखिर के जनाब मीर मोतेशाम अली खान को दावत देता हूँ कि वो अपना बयान तौबा और तख्वा इस उन्वान पर खिताब करें और हम सब को अपने खीम की नसीहतों से नवाजे जनाब मीर मोतेशाम अली खान जिस किसी ने भी ब्लैक प्रूस सामने पार्क किया है उसे घुजारिश है कि वो थोड़ा पार्किं थोड़ा साइड में कर ले लेगा कोई ब्लैक गाड़ी में आये है तो वो गाड़ी यहां से अटा दिए असलाम अलीकम रह्मत ल्हां विबरकाता अओुदू बिल्लाहि ने श्याइदान रजीम बिस्म लाह्मान रभी रभी इस्राल सद्री वैस्री अम्री वाहु रुफदतं मिल्हिसान यद्वतार गौली अमा बाद या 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 य यहल मुमिनों इन्नावा युखब तवाबीना वा युखब अल्मुताहिरीन सारी तारीफ वतस्पी रब अर्बाद के लिए है जो रह्मान है जो रहीम है जो जिन्दगी का देने वाला है और मौत का देने वाला है अंकिन अ-द्धुरूद हमारे नभी मौम्मद मुस्तफा अल्दाहु अल्यु आलि मुंदिं का मा सलीड़ा अला इबराहीमा उप अल्यु अल्यु आलि उिर्मुत्यू अद्दाहिरीन सबसे पहले मैं अल्लह बाला के शुकर अदा करता हूँ कि अल्ला ताला ने आपों की बीच यहां पर मुझे अलिक कॉर्डेशन के आफिस पे आप तमाम लोगों से बात करने के लिए मुझे यहां पर दे जा है और मैं शुकर अदा करता हूँ कि कई लोग आज कई गामों में दुनिया की कामों में लगे हुए हैं लेकिन अल्ला-टायला ने हम तमाम लोगों को तॉफिक दी, कि अल्ला की जिकर और अल्ला की द्परा रख्म की बात सुनने के लिए हम तमाम लोगों को यहां पर जमा किया हूए आज जैसा के हभِ अभी और इलान वा रहे, कि मेरा आज का टौपिक है तवा और तक्वा जो हमारे जिन्दगी में तवाम लोगों के लिए जरूरी है इसलिए ये टॉपिक को मैं लेके बार बार जहां पर भी मेरा उन्वान होता है तो जहां पर ये उन्वान नहीं हुआ मैं वहाँ पर कोशिश करता हूं कि तक्वा और तौबा पर बात हूं क्योंकि यही एक टॉटिक है हर चीज इसके अंदर हमको हासिल होती है तो मैं आपनों के सामने कोशिश करूँगा कि इस उनुमान के तहट मैं बात करूँ पहली आयत जो आत्मों के सामने मैंने दिलावत की या या लजीना मनतकु लाहा हका तुखाती ही वला तुमूतुना इल्हा उन्तुमून इस आयत का मफूम यह है कि आए एमान वालो अल्ला से डरो जैसे कि उससे डरने का हक है ताके तुमारा काधिम SAY इसलाम परो कि तुमारा काधिमा इसलाम परो कि ताके तुमारा काधिमा मुसलमानी अ乐्प पे हो इस जिएमन वे और इस खडिसम्के आता है कि करे लोजीन श्य।क्षिम में लोजीनों ख़ATHँी determी लोजीन quan दो तो कियारे मिली स्वादाओं आले विसलम वो सहाभी की यादत करने के लिए चले जाए जाके मालूम करते हैं वो सहाभी से कुछते हैं कि क्या मामला है आप क्यूं बिमार पड़े हैं क्या कैसे आपकी कुछत खराबी तो वो सहावी करते हैं अलागी नभी जैसे ही यह आयत मैंने सुनी या अयुह लजीना मनुतकु लाहा हका तुखाती ही वला तमूतुना इलावानतु मुस्लिमून एए एमान वालो अल्ला से डरो जैसे कि उससे डरने का हक है ताकि तुम्हारा कादमा इसलाम पर हो है लाकि नभी जैसे ही भाई यह सुना तरके मारे में बिमार पड़ गया हुए प्यार नभी सुलबाह मारे बिसलम में वो सहावी से कहा कि अपने इस डर और अपने इस खौफ को जारी रख ताकि ख्यामत के दिन तुछ पे रहम किया जाए लिए अल्ला के नभी ने यह नहीं कहा कि मट डर मैं तुछ को बचा लूँगा जब ख्यामत का मामरा होगा मैं तेरी शवात करा लूँगा अखारी कमली में मैं तुछ को छुपा लूँगा अल्ला के नभी ने यह नहीं कहा अल्ला के नभी ने कहा कि अपने इस डर और अपने इस खौफ को जारी रख ताकि हयामत के दिन तुझ पर रहम किया जाए दूए प्यार नभी स्वादाओं अल्ही वस्लम ये सुन के गई थे ये बात बता के गई थे कुछ घंडे हुआ या कुछ दिन गुजरे सहाबा अकराम आके रहे आके गयान अभी स्वादाओं अल्ही वस्लम के पास आके देए हैं कि आ लागी नभी आपके वो सहावी जो बिमार बढ़ चुके थे उन्दा इंतिकार हो चुआ है हमको नहीं मालूं कि उनका क्यों इंतिकार हो चुका है और उनके गानों से और उनकी नाथ से खुन बेरा है जाने अभी स्वादाओं अल्ही वहां पर पहुंचते हैं पहुंचने के बाद वो सहावी रसुल के जनासे के तहरते हैं कहर के सहावा इकराम से कहते हैं कि अल्ला का कौफ और अल्ला का डर इसके अंदर इतना फर चुका था अल्ला का कौफ और अल्ला का डर अल्ला का कौफ और अल्ला के डर से इसके दिल के तुकड़े तुकड़े हो गए ये अल्ला का खौफ है ये तक्वा है ये अल्ला का खौफ आज हमारे दिलों में नहीं है सहाबा अकराम अल्ला का खौफ काया करते थे तक्वा थियार करते थे लेकिन हमारे दिलों से तक्वा जाता रहा हमारे दिल आज काले हो चुके में सहावा कि раз अल्ल्लाव से ड़ते ते, तक्वा एफ्टियाश करते थे अमर अब अब बहुत काव झाव से पुछते हैं एई अम्र क्या तुम जब सफर करते हो सफर करते वक्त क्या तुमको राचते में काँटों बरे जंकल काँटों बरे दरफ मिलते हैं तो Umar as lal utilities के थे हैं बचाता हुआ आता हूं तो वो केहते हैं यही तखवा है कि जो दुनिया है वो जंगल है और खांटों परे दुनिया है प्रप्यारेङv i.S. अपने सीने की तरफात बताते हुए कहते हैं अत्तक्वाहुना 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 तक्वाहुना तक्वा यहां है तक्वा यहां है तक्वा यहां है इसलिए हम तवाम लोगों को तक्वा अथियार करने की जरूरत है अल्ला का डर अख्यार करने की जरूरत है लेकिन आज मुसलमान अल्ला का खौफ ठाने के लिए तयार नहीं है आज हमारी मस्जिदें बै कहना चाहूं का आज हमारी मस्जिदें फजर की नमाज में जब हम देखते हैं हमारे अल्ला के घर आज पजर की नमाज में आबाद रही है जिस तरीके से हमारी मस्जिदें जुमा में आबाद रहती है हमारी मस्जिदें दूसरी नमाजों में आबाद रहती है लेकि पजर की नमाज का आप जायसा लीजिए जाके अल्ला के घरों को देखिए अल्ला के धर वीरान है या तो एक सथ के लोग वहा नमाज पढ़ते है या दो सथ के लोग नमाज पढ़ते है या कोई बड़ी मस्जिद है तो कुछ दो आई सथ के लोग नमाज पढ़ते है क्या यही हमारा तक्वा है क्या हमारे दिल से nhất आज कोई खावम परेशान है और मजलूम है तो वह गावमम् मुसल्मान खावम है हम लोग अपना जाहिजाण नहीं दे रहे हैं क कि यह क्यूं हो रहा है ये इसलिए हुला है कि अल्ला का खौप पर अल्ला का डर चले गया, तक्वा चले गया, हमारा एमान कमजोर होता जा रहा है, जब्के अल्ला के घर से आवाज आती है, है आलसला, आओ नमाज की तरफ, है आलसला, आओ भलाई की तरफ, पज़े की नमाज में बार बार मौतन अ नमाज नीन से बेटर है लेकिन मुसलमान नमाज के लिए आना नहीं चाहता मुसलमान अपने घर में सोना चाहता है क्योंकि राज का जागा हुआ है एक बजे राज तक देर बजे राज तक सोने का जागने का फैशन बना चुके हैं हम लो पहले हमारे घरों में बड़ा शैतान हुआ करता था सारे के सारे वो बड़े शैतान के पीछे राग करते थे तो उसके पीछे रहे रहे थे फजर की नमाज चोड़ते थे आज मैं तहना चाहूंगा हरें के पास एक छोटा शैतान मौजूद है और हर बच्चा हरार्बी इसके उपर लगावा है और अपनी राग को जाक के अपनी सही खराब कर रहे हैं और जाक के सुभा में पजर की नमाज को बोल कर देता है जबकि पुरान कहता है हमने दूब राग दिये बोरे ले के लिए आराम करने के लिए लेकिन हम लोग पुरान का उल्टा कर रहे हैं हम तमाम लोगों को अपने जायजा ले लेकी जरूदे दोस्तों जब हम जायजा लें अपने आपका तो मालूम पड़ेगा कि हम लोग क्या सही हफ़े हैं क्या हम लोग अल्ला से आज डर रहे हैं क्या मेरी सुबा का आगास पजड़ की नमाज से शुरू होता है। क्या मेरी सुबाता आगास अल्ला के कलाम खुरान की दिलावत से होता है क्या मैं आज अपने माबाद की खिद्मत किया या नहीं किया क्या आज मेरे पुडोसी को मैं तकलीब दिया या मैं मेरे पुडोसी के साथ अच्छा सुनुक किया क्या आज मैंने अपने कारोबार में चीटिंग नहीं की क्या मैंने इनसाफ से कारोबार किया क्या मेरी जबान से एक मुसलमान को क्या मैंने तकलीफ दी या मैंने अपने हाथ से मुसलमान भाईश को तकलीफ दी क्या आज मैंने खैर खैरात का काम किया क्या आज मैंने अपने बारा घंटों में से अल्ला के लिए दावत का काम किया या नहीं किया हम तमाम लोगों को जायजा लेने की ज़रत है अगर हम अल्ला से डरते हैं अगर हमारे जिल में तक्वा है अल्ला का डर है हम तमाम लोगों को जाइजा लेने की जरूत है कि हम लोग सुबा से लिए के रात तक का जो काम है सोने हम जब जाते हैं हम तमाम लोगों को जाइजा लेने की जरूत है हम को पता चल जाएगा कि हम आला के डर में है तख्वा में थ्यार कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं हम तमाम लोगों को पता चल जाएगा इसलिए तक्वा एक्तियार करने की जरूत है अल्ला का डर एक्तियार करने की जरूत है जिस तरीखे से सहावा एकराम अल्ला का डर और तक्वा एक्तियार करते थे हम तमाम लोगों को चाहिए उतना तक्वा और दर हमारे दिलों में आ जाए वो इथियार करने की ज़रूरत है तुझ अबुद्थित रादो चीज लाता देता वो कर सब्सक्तर नहां खा लिया करते ते एक मरतबह आपा खुलाम को चीज लाया लाकर दे दिया तो बुक्र सब आपको मालूम है मैंने कौन सी कमाई से आपको लाके दिया है अब वकर तुझे नहीं पता तुम कौन सी कमाई से लाके दिया है तो हो कहता है अब वकर मैं दौर जाहिलियत में कहानत किया करता था लोगों के हाथ देखा करता था और लोगों के हाथ देखकर मुझे कहानत नही की लेकिन मैं कुछ तो भी उसको कह देता था एक दोर जालिका आदमी मिला वो मिले के बोला कि आप ने जो बात कही थी वो सच हो गई और उसने मुझे इनाम के तौर के कुछ पैसे दिये तो उन पैसों से ये चीज मैं आपको लाके दिया जैसे ही वो कहता है कि ये पैसों से अपने खलक में हुगली डालते हैं डाल के सारी की सारी चीज बाहर खै करके निकाल देते हैं ये तक्वा है ये अल्ला का ड़र है कौन सी कमाई हम खा रहे हैं कौन सी चीज खा रहे हैं सहाब आ कराम सोचते थे देखा करते थे क्या आज हम उस तरीके से सोच रहे हैं क्या आ पाइजा लेने की ज़रुते जैसा सहाबा अकराम रिया करते थे, सहाबा अकराम कि दिलों में अल्जा का डर और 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 कौफ गॉर्टेश से रहता था कोई भी काम करते तो पेले ही सोचते ही ये सही है या खलत हे पर उसके बात किया ज़या करते हैं आना के प्यारे नभी स्वालाओं अलिए वसलम दस सहाबा एकराम को जो अश्र मुपश्रा हैं दस लोगों को जन्नत की बचारत दे चुके थे उसमें है एक हैं उस्मान गली रजियल्लाओं ताला है उस्मान गली रजियल्लाओं कौन? प्यारे नभी स्वालाओं अलिए वसलम के दो हरे दामाद उस्मान गली कौन? जिसको अल्लाओं के नभी ने अपनी दोनों बेटियां गीती निकामे और उस्मान गली रजियल्लाओं को अल्लाओं को अल्लाओं के नभी ने एक महिकल में कहा था साथ मरतबा जन्नत की बचारत कि जब के मुसलमानों को जंग के टाइम पे मुसलमानों को पैसों की ज़रत पड़ गेती तो उस वक्त अल्ला के नभी एलान करते हैं कि अगर कोई इस जंग में मुसलमानों की मदद करेगा तो मैं उसको जन्नक की बशारत देता हूँ उसमें इसमान गली रजी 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 र ऐल्ला के नबी आप जितने बार गेंगे उस्मान उतने बार उठेगा ल्ला के नबी सात मरत्माइ ऐदार, उस्माल अभुप आ करते हैं उस्मान अब्री निर्जियल्ह आelu आइद हैं सात मरत्माइ सव सो हूटों का अईदार, लेकिन उस्मान गनी रजियालाव तालाव जब खबरस्तान का रुख करते हैं, जब खबर के पास जाके टायरते हैं, तो उस्मान गनी रजियालाव तालाव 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 ताल है आज के बाद उस्मान कोई नेकी नहीं करेगा तो भी अखला उसको जञनत दे देगा इसमान आप इतना क्यों रोते हो उस्मान इखरी अग्री रजी लगवतारान कहते हैं खबर एक ऐसी मन्जिल है जो इसमे तामिया वो गया सु कामिया जो नाकाम हो गया तो नाकाम जो कामियाब हो गया खबर में जन्नत की खड़ती उसके लिए खोल दी जाएगी और जो नाकाम हो गया तो जखती अंगार उसकी खबर में बिच्छा दी जा जाएगी इसलिए डरता हूँ अल्ला से ज़रती मुझे बोना आपार तो यह अल्ला का खौफ की आल्ला का डर है ना तो हम सहाबी हैं ना तो हम कोई ऐसा नेक काम कर रहे हैं लेकिन आज हम लोग आराम से अपटी सिंतेगी गज़ार रहे हैं हमारे दिलों से तक्वा चला गया हैं दोस्त section तक्वा इस्टियार करने की जरुद ले पांच वक्ती नमाज जो फर्ज की गई है इन खास दोर पे ये बात को पर तबज्व दिलाना चाहता हूं जिन लोगों के पास तख्वा रहता है वही बज़र की नमाज पर लगा है जिसके पास तख्वा नहीं रहता क्या है दो नमाजे मुनाफिकें के लिए दो नमाजे जो है क्या है हाँ मुश्किल है मुनाफिकें बहुत अजाब से मजब बहुत जान कहा के पढ़ते हैं तो दो नमाजे फजर और जो इशा हैं दो नमाजे बहुत उस से पढ़ते हैं मुनाफिकें इसलिए जायजा लेने की जरुत है Allah के घर का क्या जितने जमाँ में जमाँ थे क्या उतने जमाँ में जितने जमाँ में जितने जमाँ थे उतने फजर नहीं है? नहीं है, तो मैं कहना चाहूंगा आज जहां पर इस Alief Foundation के जहां ज़रिये पहली अधिस में से मैं इतनी बात को शुरू करना चाहूंगा पहली अधिस के जो लोग फजर की नमाज अधिस का मकूम है जो लोग फजर की नमाज बाजमात अदा करते हैं अल्ला ताला उनको अपनी जमानक और अमानक में ले लेते हैं जो लोग फजर की नमाज बाजमात अदा करते हैं अल्ला उनको अपनी अमानत और जमानत में ले लेते हैं और जो फजर की नमाज नहीं पढ़ता फो अल्ला की अमानत और जमानत से चला जाता है लोशरी आदैस हम को बजबर्पन से सिखाएंगे दोस्टों बढ़्पन से हम को सिखाया गया नौमुसुभषति यमनहुरु निसका सुबा कि वक्ता सोना रिस्कार रोकता है उसके बाउभ इसलिए घर में बरकते नहीं होती घर में बरकत लाखों की कमाई है लगी घर में बरकते नहीं हो रही है वो यही वज़े है कि हम फजर की नमाज छोड़ देते हैं इसलिए घर में बरकते नहीं होती तीसरी अदिस जो लोग फजर की नमाज छोड़ देते हैं शैतान उनके कानों में पेशाफ कर देता है जो लोग फजर की नमाज छोड़ देते हैं शैतान उनके कानों को अपना टाइलिर बना देता है और शैतान पेशाफ कर देता है इसलिए फजर की नमाज को आना है तीस त्री अर्दीस उमाहत अल्मुमिनी हमाईशा अग्राइशा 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 अग्राइश गजर्ण quiénकासंता ये मामवला हैे दोस्तों अगर फॉरस पड़ लेगे तो क्या हमोगा सुझे हुट ये पैदा है फजर्ण इनमाच पढ़ने का और जो लोग फजर्ण кी नमाच छोड़ देते हैं नीन को ज्यादा प्रिफ्रेंस देते हैं को प्रिफ्रेंस देके जो फजरी की नमाद छोड़ देता है जब उसका इंतिकाल हो जाएगा जब उसका इंतिकाल हो जाएगा जो इंतिकाल होने के बात की जो जिन्दगी होगी बर्जख की जिन्दगी होगी बर्जख की जिन्दगी में उसके सर को पत्थर से कुछला जाएगा अच्छा किय जाएगा फिर कुछला जाएगा अच्छा किया जाएगा और कुछला जाएगा सोचिए फजर छोड़ने का अंजाम जो लो पिस्तर में अपनी जिन्दगी गुजार रहे हैं और ये सोचते हैं कि मैं आराम की जिन्दगी गुजार रहा हूँ अगर एक फजर की नमाज भी छोड़ेंगे तो हालत बर्जब में हमारे सर को पत्थर से कुछला जाएगा खदीश की अलफाज है तो इसलिए फजर की नमाज में आना है क्या पैदा है फजर की नमाज में आने का जो लोग अगर किसी को पता चल जाए अगर किसी को पता चल जाए फजर की नमाज और रिशान की नमाज के सवाब का पता अगर किसी को चल जाए तो अगर उसको घुटनों के बल भी रेंग जलाना पड़ा तो फजर की नमाज को अल्ला की खिरप आएगा इतना बड़ा सवाब है दोस्तो एक साहब ये रसुल प्यार नभी स्वालाओं अल्ला के नभी मैं एक उन्ट पाला हूँ अल्ला के नभी मैं एक उन्ट पाला हूँ लेकिन वो उन्ट मेरी बात नहीं सुनता अल्ला के नभी मैं इसको परसामान लाता हूँ मैं कुछ करता हूँ तो मेरा काम नहीं करता मेरी बात नहीं सुनना ला के नबी प्यारन अभीर भड़़ाएं वो होंट के खरीब जाते है जाने के बाइ भाद आप ये पुछ कहता है सहाओे रसुर्व पुछ नहीं कि लुछ थने हैं ला के नबी इसने आपके कान में क्या कहा तो प्यारे निवी स्वादाओं आले वसल्म कहते हैं ये कह रहा है अल्ला के नबी ये फजर की नमाज नहीं पढ़ता इसलिए मैं उसकी बात नहीं सुनता ता मतलब ये है जो फजर की नमाज नहीं पढ़ेंगे उसके नौकर चाकर उसकी बात नहीं सुनेंगे जो फजर की नमाज नहीं पढ़ेंगे पूरे नौकर उसको छोड़के बाग जाएंगे जो भी काम हो उसमें उसको फाइदा नहीं होगा अगर ऐसा हो रहा है तो समझें फजर में कड़ बड़ है इसलिए वजर की नमाज में थमाम लोको आने की जरूरत है उसमें हमारी कामिया भी है किछ बोच्टो तक्वा थियार करने की जरूरत है और जो लोग अलला का ड्र एक अला का रहते हैं जो लोग अलला से ड़ते हैं यौराँ में 2-3 मरतभ़ा आता है अन्नलाह मार्मुत्गीन जो लोग अल्ला से डड़ते हैं अल्ला कहा रहे हैं कि मैं उनके साथ हूँ जो लोग अल्ला से ड़ते हैं अल्ला कहा उनके साथ है फिर अल्ला अगर हमारे साथ हो गया तो दुनिया की कोई ताकत हमको धका नहीं लगा सकती कितने सहाबा थे दोस्तों 313 सहाबा एकराम जंगे बदर का मामला 313 सहाबा एकराम क्या अलादाला ने सहाबा की मदद नहीं की क्या 313 सहाबा को फत्य नहीं मिली क्यों फत्य मिली उनका एमान पका था वो अल्ला से डड़ते थे और जैसा पुरान कहता है इलतस्पिरू वो सबर करते हैं और आपने-धिये टक्वा है उसे लिए प्यारे नुबी खैमे में म crease अभुबकर सिदेख जाते हैं अभुबकर सिदैख नहीं को उठाते हैं तो अभुबकर सिदेख सिदेख यहते हैं बहुबकर मेरे सहाबा ने सबर कया और अल्लास का डर थ्तियार किया अल्लाँ फरिष्टों को नाजिल कर रहे हैं अल्लाँ मेरे सहाबा की मेरी मदद के लिए फरिष्टें को भेज रहे हैं अल्लाँ फरिष्टों को भेजे के हम अगर तख्वा थ्तियार करेंगे और अगर सबर से काम लेंगे को अल्ला ताला फरिष्टों के जबी हमारी मदद करेगा लेकिन हम लोग हम लोग लडायों में जगड़ों में और पूरे चीज़ों में मुलबिस हैं और हम लोग दुनिया को अपनी दुनिया हैं मेरी मुझको यहां पर बिल्लिंग मनाना है मुझको यहां पर कारुबार में बड़ा आजमी बना है, मुझको सबसे आगे रहना है और मुझको बढ़ाई में के आगे रहना है और मुझको दुनियादारी में आगे रहना है मुझको बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाना है इसलिए इंसान अपने आप में मश्कूर हो गया किसी को अवला की फिकर है किसी को कुछ और वों की फिकर है वो नहीं करता तो आल्ला की अबादत नहीं करता मैं समझता हूँ वो लोग eyeshallah अमल पेरा हो जाएंगे गल्से पज़रिकी नमाद से तक्वाय अथ्टवा अफ्ट्यार करने वाले हो जाएंगे INKY not wa la liyaبدoon हमने jin اور 인सान کو हमारी عبادت के लिए पायदा किया है आपOO اللہ वाज़ हक और तकरान में कह रहे के लिए बेदा किया है लेकिन हम यबादत को छोड़ देते हैं दुनिया में बि지 है अजान के वह अजान रही है लेकिन हम लोग कहते हैं कि मैं मीटिंग में हूँ, मैं बिजनेस की मीटिंग में हूँ, मैं काम में हूँ, मुझको काम करना है, मेरा कारुबार खराब हो जाएगा, मैं उनसे कहना चाहूंगा, अरे कारुबार खराब नहीं होगा, अल्ला के घरों की तरफ आएए, खुद मौ लाइक तरफ जाना नहीं चाहता उसलमान समझता है कारोबार में, मीटिंग में, खेल उद में, दुनियादारी में उसकी भलाई है, वरना मेरा बिसनेस खराब हो जाएगा, वरना मेरे बीटिंग्स खराब हो जाएंगे, तो मैं अल्दा के घर को जाओंगा। मुसलमान, दीन नारी छोड़कर दुनियादारी में लग चुका है, ये मैं तहना चाहूंगा, मैं तमाव उन लोगों से जो नमाज को पहले प्रिफरेंस नहीं देते, दुनियादारी को प्रिफरेंस देके कहते हैं, कि उनका कारोबार खराब हो जाएगा। इतनी प्यारी आयदे देखिए दोस्तो, सुरे तलाग के आयद में आपनों के सामरे रखना चाहूंगा, अगर कोई समझता है, कि मैं बहुत बड़ा आफिसर हूँ, मैं नमाज बाद में पढ़ो लोगा, खजा कर लोगा, लेकिन मेरी जाब चली जाएगी, अगर कोई ये स पराग हो जाएगा, मैं उन तमाब लोगों से जो कारोबार के ओपर तवच्छो देते हैं, जो दुनिया को पहला प्रिफरेंस देते हैं, मैं उनसे कहना चाहूंगा, अल्ला ताला सुरे तलाग की बहतरी नहाएग, अगर मैं आपनों हमको समझ में आ गई, तो इंशालला जो लोग बिजी कहते हैं अपने आपको नमास पैमने पढ़ेंगे इंशालला, क्या प्यारी आयते गोर से सुनिये नौजवानों, मेरी माएं बहनों से भी कहना चाहूंगा, कि माएं बहने हमारी करती हैं, कि मैं काम में थी, नमास को भूल गई, मैं टीरी में देख रही थ की नमास भूल गई, नमास मेरी मिस हो गई, मैं वे बहनों से माओं से भी कहना चाहूंगा, और नوجوانों से भी कहना चाहूंगा, देखिए सूरे तलाग में आल्ला क्या परमाते हैं, क्या परमाते हैं अल्ला ताला, वमन यत्तकि लाह यज़ाल लहु मकरजा वमन चोड़ो आवबाद चोड़ो दुन्यादारी अल्ला के घरों की तरह बाए इंशालला महाँ पर हमारी काम्यावी थे दोस्तों अल्ला का गर्ड तक्वा इस्तियार करें के सहबा इकराम जिस तरी के तक्वा एकिएर करते थे खश्द बिलाल रजीयला आव को अम्मया बिन खलब हजद बिलाल रजीयला आव को घोरे से बांदेता है और घसीटा होग ले जाता है हजद बिलाल कहते हैं मुझे ऐसा घसीटा जा रहा था मैं ये समझ रहा था कि अब मेरी मौत वाकए है और मरी हुरी बकरी को जिस तरीक से घसीटा जाता है उमया बिन खलब इतना मुझ को घसीट के ले जाता है फिर उसके बाद रुख जाता है रुख के फिर मेरे पास आके कहता है बिलाल तुम अपने पुराने दिन पर अगर आ जाओ तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा लेकिन बिलाल कहते हैं मेरी जबान से एक ही चीज़ मिगलती थी आहद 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 अल्ला एक है अल्ला एक है पारे में आता है खबाब रजियल्ला तुम को अंगार पे लिटा दिया गया अंगार पे लिटा कर खबाब रजियल्ला तुम दीन से फिर जाओ तो हम तुमें छोड़ देंगे खबाब तुर्बान जाई ये सहाब आगरान की उत वरसे अंगार कोयला बन गई लेकिन प्यारे में विस्मका तुम के सहाबी ने कहा कि मैं अल्ला से डर्ता हूं अल्ला एक है अल्ला एक है क्या हम भर आच अंगार पे लिटाए जा रहा है जो फुर वलोग अल्ला पे पे लिए क्यों हमारा लुख अल्ला के दीन की तरफ नहीं है क्यों हम नमास के पाबन नहीं है आथ क्यों हम लोगों के पास जाके दीन की जो दावत है क्यों नहीं पहलाते क्या हमारे पास हिंदुस्तान में दीन की दावत करने वालों को दावत का काम करने वालों को कुछ मार, क्या कुछ पणिश्मेंट है हमारे पास, नहीं है दोस्तों, डिमोक्रिजी है, किसको भी आप दावत दे सकते हैं दिन की. पिर हम लोग क्यों नहीं देते हैं, हम लोग इसके नहीं देते हैं, हम लोग ये समझे में हैं, दीन की दावत का काम खतीब का है, मौलाना का है, मदर से के उपाज इकराम का है, उल्मा इकराम का है, हम लोग ये समझ के दावत का काम नहीं करते हैं, मैं कहता हूँ, दीन की दा काम नहीं कर रहे हैं दोस्तों हम तमाम लोगों को अल्ला के मस्जिदों के अरुप करने की आप जरूरत है अगर हम अमन चाहते हैं हमारी सलामती चाहते हैं तो आपको अल्ला के घरों की तरफ आना आए वरना वरना हो अदीश में आपनों के सामने रखना चाहूंगा हम लोग देख रहे हैं, अल्ला ताला की बार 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 हमारे लिए आ रही है, रोहंगिया में मुसल्मान को माला गया, काटा गया, बच्चों को जला आया गया, लेकिन मुसल्मान बेडार होने के लिए तक्यार नहीं है, वही आर्किस्ट्रा में हम बढ़ खे वे हैं, हमारे वलिमों म अहसास नहीं कर रहा है दर्द हमारे दिलों से चला गया लोग पिट रहे हैं मुसलमान मार खा रहा है जैसे प्यारे निभी स. अ. ने कहा था एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का दर्द इस तरीखे से महसूस करें कि अंदर पांच से छे दिनों में 500 से ज्यादा मुसलमानों को काता गया बमा डाले गए चोटे चोटे बच्चे हलाख हो गए हम लोग यह समझ रहे हैं रोहक्या में आया है शाम में आया है कब अज़ाब आएगा अगर तुम अल्ला ताला कि रच्ची को मजबूती से नहीं जैसा पुरान कहता है वातसि मूब अबल्ला यह जमिया अल्ला कि रच्ची को मजबूती से नहीं ताम लो अगर मुसलमान नहीं तामेगा तो तीन तरीखे का अज़ाब के लिए हम तमाम मुलों को तक्यार रहने की जरूरत है पहला अज़ाब जालिम खामों को तुमारे प ना जाएगी अचानक तुमन को हलाक कर ज़ा जाएगा तुमको तोबा का भी मौका नहीं मिलेगा कौन से अजाब का हम इंतिजार कर रहे हैं दोस्तों अल्ला की घरों की तरफ आई तौबा कर दर अभी पुला है अल्ला तौबा करने वालों को माँख कर देते हैं तौबा करके अल्ला की घर की तरफ आई एक प्यारी हधियस आप लोगे सामसे रखना चाहूंगा मैं समझता हूँ जıtनी मेरी माईं बेने हैं और जतने लोग यहां पर बैठ के सुन रहे हैं जतने लोग लाइफ सुन रहे हैं जहां तक तक मेरी आवाँज जा रही है अगर ये हदीस आप लोग सुनते हैं और सुनने के बाद मैं समझता हूँ कोई भी नमाज मिस नहीं करेगा क्या हम आदम की अवलाद हैं कई गुनारमाद से होते रहते हैं बुखारी की हदीस अगर कोई बंदा अच्छे से वजू करता है अच्छे से वजू करके अपने घर से अल्ला के घर की तरफ जाने के लिए निकलता है अगर कोई बंदा अच्छे से वजू करता है और अच्छे से वजू करके करने के बाद अपने घर से अल्ला की मस्जिद के लिए निकलता है तो अल्ला ताला एक ख़दम पे उसको देखी देते हैं दूसरे ख़दम पे उसके गुनाहों को माव किया जाता है यहां तक कि वो बंदा अल्ला की मस्जिद में चला आता है बाजमात नमाज पढ़ने का उसको स्तावीज दर्जे बाजमात नमाज पढ़ने का उसको सवाब दिया जाता है फिर जब तक वो बन्दा अल्ला की घर में रहता है फरिश्टे उसके हक में दौाएं करते रहते हैं जब तक वो बन्दा मस्जिद में रहता है फरिश्टे उसके हक में दौाएं करते रहते हैं जुएाइं करते रहते हैं मस्जद से लेकर अपने घर तक जाता है परिष्टे उसके हफ्ट में दौाइं करते रहते हैं क्या हम लोग आदम की आउलाद नहीं हैं क्या हमसे गुना सरजद नहीं होते पिर अगर हमसे गुना सरजद होते हैं तो क्या परिष्टों की दौा खुबूल नहीं करते हैं जरूर खुबल करते हैं तो कि परिष्टे हने खता होते हैं इसलिए परिष्टों की दुआएं अगर लेना है तो अल्ला के घरों की तरफ हम तमाम लोगों को हाने की जरूरत है और मैं कहना चाहूंगा कि जिस किसी के नमादे छुपी है या कोई गुणा में मुक्तिला है नमाज का पावद नहीं है तो मैं कहना चाहूंगा अल्ला ताला के पास तौबा के दरौाजे खुले हुए है हम तमाम लोगों को तौबा करने की जरूरत है जैसा पुरान कहता है तूब इल्लाही जमिया आयोहल मुअमिनों तूम सब के सब तौबा करो अगर तौम मुअमिनों क्यों क्यों करना है तौबा मुस्लिम के दिश पे किया उता है ल enmाले मुईambी दिन में सौ मर्तबे तौबा कर दे थे एरने एक जगा बुखारी के उता है Allah ke Nabi दिल में सतर मर्तमा तव्पा करते थे Allah ke Nabi को क्या जरूरती तव्पा करने की दोस्तो Allah ke Nabi बार बार तव्पा करते थे इसलिए हम तमाम लोगें को तव्पा करने की जरुद ए जैसा लोग तों को सूर'REласт रोम में आता है ए वित्स τους Tग कर तुम अल्ला से तौबा करो, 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 अल्ला से तोबा करते हैं मैं उन लोगों को जन्नक की नहरे अता करूंगा कोई चीज की कमी रहे की नहीं दोस्तों इसलिए ल्ला से तौबा करो बार बार हम तमाम लोगों को पढ़ना है अस्तख्पिर उल्लाहरभी मिन कुल इजम्यु वादू कुई लए बार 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 ल्ला से मैं इतने साल से गुना में मुब्तिला हूँ मैं इतने साल से अल्ला की बंदकी नहीं करा मैं लोगों को सताता हूँ मैं हर चीज गुना में हूँ कोई बास जोगों के निमाद में ये बात आ जाती है कि क्या अल्ला मुझे माद करेगा ये सवाल दिलों में आता है तो मैं उ गुनाओं को माफ करने वाला है अल्ल्ह गुनाओं को माफ करने वाला है ला तक्नतू मिर्रह्मति ल्लाइ ला तक्नतू मिर्रह्मति ल्लाइ इन्नताह यफ्रु दुनुबा जमिया अल्ल्ह गुनाओं की रह्मत से मायूस नाना बड़ा माफ करने वाला और रहम करने वाला है बनी इसराइल का वो वाक्या बनी इसराइल का वो शख्स जो नन्यनन वो लोगों का खतल करता है खतल करने के बाद किसी से पूछता है कि क्या बनी इसराइल मुझे माफ कर देगा इत्मामले शक्त से पुच्छता है तो वो जहता है आपने नन्यननों लोगुंगा ख़ता गहा, अल्याओगा आपको माफ नहीं करेगा इसके दिमादो माफ नहीं करेगा ये अर्थ लूग जै कि अर Ebola माफ नहीं करेगा वो और एक ख़तल कर देता है सो खतल करने के बार एक आल्म से पूचता है कि क्या मैंने सो लोगों का खतल किया है क्या आदा कि आल्म मझे माफ करेंगे क्यों माफ में करेंगे अल् WOR है अंधाल आख बड़े माफ करने वाले और रहम करने वाले में आप एक काम कीजिए यह बस्थी से निकल के नेक लोगों की बस्थी की तरफ चले जाएे त्यूबा करूए अगर आपके गुनाहों को माँ कर देगा वो बने इसरायिका वो शफ लघक भूए करता है और नेक लोगों की बस्थी की तरफ जाते ही रहता फरिष्टे उसकी रूह को खब्स कर लिए उसको मौत वाफ़ के हो जाती उन्हें लोगों की बस्ती की तरफ अभी नहीं पहुँनता इरादा करके निकलता है तौबा करता है अल्लादा उसकी रूह को खब्स कर लिते हैं दो फरिष्टे आते हैं, एक जंड़ का फरिष्टा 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 आते हैं, इसे मैं ले जाऊंगा, दोनों फरिष्टों में तकरार होती है अगर नेक लोगों की बस्ती की तरफ इसकी मैयत है तो जन्नत का फरिष्टा उसको ले जाएगा अगर नेक लोगों की बस्ती से दूर है तो उसको दोजब का फरिष्टा ले जाएगा बहुते हैं तो फरिष्टे को भीजने के बाद लगों की बाद लगों की बाद जाएगा परिष्टा उसे ले जाते हुए कहता है कि तू ने क्या तवा की है अल्ल्छ ताल्छ ने तेरी तवा को खबोल कर लिया और अल्ल ताल् Dá ने तुझ को चन्नत दे जी ये तवा है दोस्तो तवा करिये तवा करने से हमारी जिंदगें में बरकते आएंगी अगर किसी की कारुमार में बरकत नहीं है अस्तख्विर उल्ह तविर कीजिए अस्तख्विर उल्ह बढ़िये इंशाला आपकी कमाएंगे तैसे बरतत होगी देखिए इसलिए हम कमाँगों को तौबा करना है तौबा क्यूं करना है जो लोग अल्लह से तौबा करते है गुरान में दूसरी जगा अल्ह तरा फर्माते हैं इन्नालाह युहिबत तबावीना वैुहिबत अल्हुबत ताहिरीन जो लोग अल्ला से तौबा करते हैं जो लोग पाकीस की अख्यार करते हैं अल्ह तरा कहते हैं कि मैं उसे महबबत करता हूँ देखिए तोड़ा करने से अल्ह तरा हमसे महबबत करें हैं ओंट वाले का वाकषय आप लोग अपलों के सामेने रतना चाहूंगा और मेरे पास 7 मिनिट और हैं मेरे 7-8 मिनिट की बात में इक बात को मैं खतक करूंगा उट वाला उट के उपर सारा साथ वसामान लेके अपने घर से निकलता है वो रखते सफर करने के लिए निकलता है जब वो सफर करता है क्यारे निभी स. अ. अ. पूरा सारा साथ वसामान लेके निकलता है निकलने के बाद वो कहीं जाता है उसे आंख लग जाती है तो थोड़ी देर के बाद जब वो उटता है तो क्या देखता है उन्त के पहलों से गयव हो चुका है उसका उन्त गुम जाता है वो उन्त की तलाश करता है इतनी तलाश करता है कि उन्त उसका नहीं मिलता वो ठक जाता है शाम हो जाती है वो चीखता है चिलाता है रहता है हाई सारी की सारी मेरी दौलत मेरी उट के ओपर थी हाई मेरी दौलत चली रही वो चीखता है और जाता है कहीं ठक के जाके सो जाता है फिर उसके बाद सुबा में मुझे जब उटता है तो क्या देखता है उट उसके पहलो में आके ध़रा हो और उन अपने मुझे कफ चोड़ रहा है जैसे ही वो उन के उपड़ नज़र डालता है तो अल्ला से तोबा वस्तवार करता है कहता है कि आई अल्ला खुशी के मारे उसके अलफाज उल्टे हो जाते हैं वो कहता है आई अल्ला तू मेरा बन्दा मैं तेरा रब जब कि उसे ये कहना चाहिए था आई अल्ला मैं तेरा बन्दा तू मेरा रब लकिन खुशी के मारे उसके अलफाज उल्टे हो जाते हैं प्य वाकिया सुनाते सुनाते ब्याद लदाव ऐल्वा डुश्या थी भी में और आता है अए ख़ hon एता है जैसे के उट बारे को उट मिलने पहुशी हुई है उससे जादा खश्यादा ख़ुशी लदा को होती है जब कोई बनना अल्ला के हुजूर में तौबा करता है जब कोई बंदा अल्ला के हुजूर में तौबा करता है तो अल्ला ताला को उस से ज्यादा खुशी होती है ऐसे हमारे रह्मान हैं अल्ला दोस्तो ऐसे रहीम हैं लेकिन हम लोग तौबा करना नहीं चाहते हमारे दिल सक्त हो चुके हैं गुना पे गुना गुना के पर गुना हम लोग इतने गुना किये हैं कि हमारे दिल सक्त हो चुके हैं हम अल्ला के सामने तौबा भी करना नहीं चाहते हैं अल्ला के सामने तौबा कीजिए अल्ला से गिड़ गिड़ाइए اللہ تعالیٰ माफ करने वाला और रहम करने वाला है दोस्तो कैसे लोगों को اللہ تعالیٰ माफ करते हैं सुन लीजिए प्यारे नभी सुख़नाओ अलिए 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 सलम के पास एक सहावी आते हैं सहावी आते हैं अल्ला की नभी दौर जाहिलियत में मुझसे बहुत बड़ा गुना हो गया अल्ला की नभी क्या अल्ला ताला मेरे उस गुना को भी माफ कर देगा मैं तो इसलाम खुब कर चुका हूँ ए अल्ला की नभी क्या अल्ला ताला मेरे उस गुना को भी माफ कर देगा जो मैं दोर चाहिलियत में मैं इतना बड़ा गुना किया तो अल्ला के नभी कहते हैं तुम अपना गुना सुनाओ तो सही क्या तुमने गुना किया था तो वो कहते हैं अल्ला के नभी अगर मैं वो गुना सुनाओंगा तो आप भी मुझे से नफरत करेंगे अल्ला के नभी इस वी मैं डरता हूं वो गुना सुनाने लिए थी, मेरी बीवी हामिला थी अलागी नभी तो मैं अपनी बीवी को बोल के गया था, अगर लड़का हुआ तो जिन्दा रखना अगर लड़की हुई तो मार देना, ए अलागी नभी ये मैं बोल के चला गया था धेर मैं कुछ महिनों के बाद वापिस आया तो मैंने अपनी बीवी से पुछा तो उसने कहा कि लड़की हुई थी मैंने उसे मार दिया हाला कि वो मेरी लड़की को नहीं मारी थी वो अपनी बहन के लिए पालने के लिए उसको छोड़ दिया था और वो लड़की जब मैं घर को आता तो वो लड़की मेरे पास आती और उस लड़की से मैं खेलता गुटता और मैं उस मेरी खुट की लड़की से मैं लोज हो चुका था लेकिन मुझे ये बात बताई गई कि वो मेरी साली की लड़की है झाय अल्ला के नभी कुछ वक्त गुजरा तो मैं उस लड़की से बहुत खरीम हो गया तो मेरी बीवी ने कहा कि मैंने अपनी लड़की को मार was क्या आपसे जूट कहा था यह लड़की जो है यह हमारी लड़की है यह मेरी बहन की लड़की नहीं है ऐए अल्ला के नभी जैसे ही मेरी बीवी ने कहा कि ये हमारी लड़की है ऐए अल्ला के नभी मैं उस लड़की को बीच मैदान में ले गया वो लड़की मुझे पोच रहे थी ऐए अबो मुझे आप कहा ले जा रहे हैं आई अल्ला के नबी तब भी मुझे रहम नहीं आया मैं उसे बीच मैदान में ले गया बीच मैदान में ले जाने के बाद आई अल्ला के नबी मैं गड़ा खोद रहा था तो गड़े की मट्टी मेरे कपड़ों पे गिर रही थी अल्ला के नबी जब मेरे कपड़ों पे वो मट्टी गिर रही थी मेरी लड़की मुझसे कह रही थी ऐए अबू आपके कपड़ों पे मट्टी गिर रही है ऐए अबू मट्टी गिर रही है कहकर वो लड़की मेरे कपड़ों को साफ कर रही थी ऐाए ओन्लाख नबी तब भी मुझे रहमनने कीई आया अन्लाख नबी और लाके नबी मैंने गड़ा कोदा और गड़ा कोदेने के बाद उस लड़की को उस गड़े में डाल दिया और डाल कर मैंने सारी की सारी मट्री उसके डाल दी मैंने अपनी लड़की को सिंदा कफ़री कर दिया प्यारे नगी में अल्यएओर निए तर्फ लो रहे हैं अस गुनाब को भी माफ्ट कर देगा प्यारे नगी में नगी में तुड़ ज़ दोगए ही थैंने निए प्राह सामूश हो जाते हैं तब अल्ल्ह तव्म आएद नगी रोगन आदेगा जाम। رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے اللہ کے نبی آیت سناتے ہیں سنانے کے بعد پھر تمام جو لوگوں نے سن کے ششدر رہ جاتے ہیں حیرت میں رہتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاس چاہے ہم ہمارے گناہ سمندر کے چھاک کے بلاور کیوں نہ ہو جائے अगर हम अल्ला से सच्ची तवबा करेंगे तवबा तुम नसुआ करेंगे तो अल्ला ताला हमारे गुनाओं को माप कर देंगे और अल्ला ताला हमको ऐसे कर देंगे जैसा माँ के पेंट से पैदा हुआ बच्चा जैसा पाक होता है Allah تعالی हमको वैसे पाक कर देंगे Allah تعالی हमारे रह्मान और रहीम है लेकिन हम लोग तुबा करना नहीं चाहते दोस्तों हम कमाव लोगों को चाहिए कि Allah के सामने तुबा करें Allah के सामने गिर कर आएं Allah تعالی तुबा ता सुनने वाला है अगर कोई शख्स फजर की नमाज के बाद बुखारी की हदीश ये हमारे लाने दोस्तों, लाकिसामेने नहाफी मांगने की जर्दत ए्ग, अगर कोई सोच रहा है कि मेरे गुना इतने साल से हो रहे हैं, मैं नेकी का कोई काम नहीं किया, क्या अल्ला मुझे माफ करेगा, उन लोगों के लिए मैं आगरी वाक्षा सुना कि अपनी बात को हत पड़ चुँता था। बादी नहीं बरस रहा था तो मुसा लिखता अपनी पूरी खौण को लेते हैं मैदान में जमा कर देते हैं मैदान में जमा होकर ल्लाँ से गिड़ गिड़ाते हैं त्भाव लुख रुखे जिते हैं कि अललाँ से धूराओ करो मेरी सारी की सारी क्वा आप के सामने या Allए ळूआ कर रही है वे गडिर कर रही है लेकिन आप मेरी ख旧ूआ कर रहे हैं क्या मामला है Allah तो Allah Talk दो कहते हैं मुसा तुम्हारे बीच में एक ऐसा शछक्स है मुसा जो चारीस साल पर गुना पर गुनात दिया जा रहा है 40 साल से गुनेगार बंदा तुम्हारी खौम में मौजूद है अगर वो वहां से चला जाएगा मुसा तो हम बारिश का नुजूल कर देंगे हम बारान रह्मत का नुजूल करेंगे मुसा मुसा लिए सलाम अपनी खौम के पास आके कहते हैं कि हमारे बीड़ कोई ऐसा शख्स है जो 40 साल से गुनां में मुब्तिला है अगर वो यहां से चला जाएगा तो अल्ला ताला बारिश का नुजूल करेंगे जैसे ही मुसा लिए सलाम ये ऐलाम करते हैं वो शख्स जो 40 साल से गुनां करते रहता वो शख्स अल्ला से कहता है एए अल्ला मैं तुथ से parce करता हूं अल्ला या एए अल्ला Python çaल से मेरे गुणाओं को । तु ने एल्ला छुपा कर रखा है अल्ला मैं नहीं चायँ जाता कि लोगों के सामने जिरी बैस्जत है यह लाम भाई तुबा करता हूँ जैसे ही वो बन्दा तुबा करता है अल्लाओ जोरदार बारिश माँ पर बरसा देते हैं मुसा अलेसलाम देखते हैं कि अख्तारी कोम के पीच में से कोई गया ही नहीं और अल्लाओ ने बारिश का नुजूल कर दिया अल्लाओ जैसे मुसा अलेसलाम पुछते हैं अल्लाओ यहां ते कोई गया ही नहीं आप ने बारिश का नुजूल कर दिया तो अल्लाओ जैसे हैं मुसा वो बन्दा हमारे से दिल से तुबा कर लिया और हमारे साम ने तुबा कर लिया हम तो 40 साथ से उसके गुनाओं को छुपा रहे थे जब वो तवबा कर लिया तो हम कैसा उसको रुस्वा कर सकते हैं मुसा हम उसको रुस्वा नहीं करना चाहते इसलिए वो बंदा तवबा करते ही हमने बारिश का नुजूर कर दिया मतलब यह है जिया लाओ के सामने तौबा करना है गिरगराना है तो अल्लाओ हम तमाम लोगों की तौबा को खबूल करेगा इन्ही बातों के साथ मैं लाओ से दुआ करता हूँ अल्लाओ ताला हमारे यहाँ पर बढ़ड़े ने को खबूल फरमाए अगर इसमें कोई गलत सलत बात कही गई हो, एला हमारे गुनाओं को माफ कर दे, एला बोलने से जदा, एला कहने से जदा, हम जोबंको और पांच वक्त करने वाला बना, दे ऐिए आखला धुरार्ण की तिलावत करने वाला बना, ऐ अखलों प्यारे निबीudology.sweskiwerk की सुन्द पे चलने वाला बना, ैए एल्ला जब तक जिन्दा रिक इस्लाम पर जिन्दा रिक और जब हमारा खातिमा हो एमान पर हो, ऐ ऐ अखलों हमारे गुनाओं को माफ अख अप्रिजियूंति अखें शूर्ड जो अपने मस्रूपियात से एकीनती वक्त निकाल कर यहां हमारे दर्मियान मौजूद हैं यहां मेर मुतिशाम अली खान का शुक्री आदा करता हूँ क्योंकि उन्होंने हमें अपनी बहत्री नसीफ़ों से नवाज़ा है मैं दो एलानात करना चाहता हूँ पहला आप जाते वक्त हमारी तरफ से हमारे पलाही काम का हैंड बिल लेते जाएं दूसरा हमारा दो महिने का स्केडियूल जिसमें हमारे अगले और पिछली प्रोग्राम्स के डीटल्स मौजूद हैं अब हम सवालो जवाबाद की निशिश शुरू करते हैं दो सवाल भाईयों की जानिब से और दो सवाल बहनों की जानिब से लिये जाएंगे सवाला तौबा और तख्वा की टौपिक पर ही करने की इजाज़त है सवाल करने से पहले अपना नाम और पेशा बताएं आपको सिर्फ सवाल करने की इजाज़त है बहद और मुबाइशा करने की इजाज़त नहीं है अगर आप कोई सवाल से मुद्माइब ना हो तो मुखरिश से प्रोग्राम के बाद मुलाहाद कर सकते हैं और मुखरिश जवाब देते वक्त दर्मिया में मुदाखलत ना करें पहला सवाल खवातीन की जाने के लिया जाएगा जल्दी सवाल करें असलाम लाम अलेकुम हम अपनी जिन्देंगे में तख़वा कैसे इक्तिखार करें कैसे इक्तियार करें पहले तो मैं तमाम लोगों से इह बात कहना चाहूंगा कि मैं कोई आलिम नहीं हूं और मैं कोई मदर्से सिफारिम नहीं हूं जैसा बैसना बल्य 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 वाया तुमको एक भी बात या एक भी आयत मालुँ हो तो लोगों तक पहुचा दो मैं पहले तो आप कमान लोगी सामने ये बात क्लियर करना जाता हूँ जैसा बहन ने कहा पूछा कि तख्वा किस तरीके से इक्तियार करना चाहिए बहन हमको लटाला के सामने मतलब तौबा करते हुए मनलब तख्वा वही चीज़ है कि हम अच्छे अच्छे कामों की तरफ आगे आए अगर हम नमाज नहीं पढ़ते हैं तो नमाज का आज इरादा कर लें वही तख्वा है नमाज का इरादा करेंगे अल्ला का डर आ जाएगा तो अल्ला का जो डर है वही तख्वा है कोई काम करने से पहले हमको ये दिल में बात सोच की चाहिए कि क्या आपका दिल उससे मुतमाइन है अगर आपका दिल उससे मुतमाइन नहीं है तो समझिए कि वो काम सही नहीं है वो काम अच्छा नहीं है छोड़ दीजिए वो काम को और अल्ला का डर अफ्तियार करते हुए वो काम की तरफ आए जैसा कि अब हम लोग गाने सुनते हैं हम लोग गाने सुनते हैं गानों के इसे आदत हो जाती है हम वो आदत को छोड़ाना चाहते हैं लेकिन वो आदत नहीं चुटती लेकिन हमारे दिमाग में दिल में ये बात आनी चाहिए कि अगर मैं गाने सुनूंगी या गाने सुनूंगा तो अल्ला ताला मेरे कान में शीश पिगला के दालेंगी उस गुना को सोचना है हमको अगर वो गुना में से सर्दद हो जाएगा तो उसकी सजा मुझको वो मिलेगी अगर जैसा कि मैंने कहा कि फजर की नमाज अगर मैं छोड़ दूँगी या छोड़ दूँगा तो मैं फजर की नमाज छोड़ दूँगा या छोड़ दूँगी तो क्या होगा हाला भे बर्जफ में मेरे सर को कुछला जाएगा तो ये डर की बिना पे हमको आल्ला के साझने हینड आवर करना है अपने आपको आपको सरेंडर करना है यही तख्वा है अगर आप गाने सुनते हैं तो गाने सुनना छोड़ दीजिए अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता है तो नमाज का पावन हो जाए अगर कोई रमजान आ रहा है अगर कोई रमजान के रोजे नहीं रहता तो उसका गुना क्या है वो सारा साल भी अगर रोजे रहा तो उसका सवाब उसको फर्ज रोजे का नहीं मिलता ये सुचके हमको अल्ला के सामने सरेंडर करते हुए अल्ला का डर जो हमारे दिल में आता है वो अख्तियार जो करते हैं वही तख्वा है और जब बंदा एक कदम आगे जाता है तो अल्ला ताला दस कदम आगे आते हैं अब तौबा कीजिए अल्ला का दर इस्तियार करने को ही तख्वा कहते हैं जदात अल्ला के दूसरा सवाल भाईयों की जाने से लिया जाएगा असलाम अलेकुम असलाम अलेकुम मेरा नाम से इद शारिक में है मैं पेशेस इंजिनियर हुआ मेरा सवाल यह है आजकल जो नौजवान लड़के हैं या लड़कियां भी हो इस्पेशली मेश्रो सिटीज में और इस्टेज सिटीज में जो रहते हैं जो रिलेशन्शिप इशूस में पढ़ दे हैं तो उनके लिए वो कैसा तौबा करें और कैसे उस प्रॉब्लम से निकलें जिसमें उपाज करें देखें हर चीज का सुलुशन तौबा अगर बना अगर कोई रिलेशन्शिप अगर हो जाती है या जिना के अंदर मुगतिला हो जाता है लड़की हो या लड़का हो जरूँ चीज के अंदर मुगतिला हो जाता है तो उसका हल एक ही है कि अल्ला से तौबा करके उस चीज से हटने की जरूरत है अगर वो बन्दा तोब्ह कर लेफ तो अवलाँ झाला जिरूर इसकी तौवा को माफ करेगा लेकिन पिर उसकी तरफ नहीं जाना तोबतुन नसुहा करने की ज़रत है दिर तर यह तोब्ह करना है चाए कि य rays गुलाम उसे हो गया और मैं ये तवबा की तरफ आता हूँ मैं ये गुना को छोड़ देता हूँ गामदिया का वाखिया अगर पांच प्रिट अगर लिजाम साब इजाद़ देते हैं तो गामदिया का वाखिया मैं आदनों के सामने रखना चाओगा मेरी बेहने भी मौझद है माएं ये आपर मौझद है गामदिया क्यारे नभी साब आदनों के पास आती है गामदिया आती है आके कहती है अल्ला के नभी मुझसे जिना हो चुका है अल्ला के नभी मुझसे बड़ा गुना हो चुका है अल्ला के नभी मुझे तॉबह का रास्ता बताईए ALLAH के नबी क्यारे नबी निए सल अलाओ अपना चाहरा मुबारख फिर लेते हैं जैसे ALLAH के नबी चाहरा पहरते हैं वो दूसरी जानी वागी के थिये ALLAH के नबी मुझको बताईए मुझसे बहुत बड़ा बुना हो चुका है मुझसे जिना हो चुका है बात नहीं करना चाहते है। सहावा इकराम की तरफ देखे कहते हैं कि इससे करिए कि जब इसका बच्चा तवल्द हो तब इसको आने के लिए गामदिया चली जाती है जाने के बाद नव महिने के बाद जब इसको बच्चा तवल्द होता है तो गामदिया बच्चे को लेके आ रही है पर क्रस्दीस रज्जियल्ल गालान मौजूद है बच्चे को लाकि बैटी है ऐ आए अल् lagi के नबी बच्चा हो गया ये जिना का जो पीज है अल् lagi के नबी ये पैदा हो गया अब मुझे बताईए कि मैं किस तरीखे से तवबा करूँ मेरे गुना की सजा मुझे बताईए अल्ला के नबी अल्ला के नबी देखते हैं कि नौ मधिने के बाद भी उसको गुना सताए जा रहा है और वो औरत फिर नौ मैने के बाद बच्चे को लेके मेरे पास आई है अल्ला के नभी कहते हैं जब ये रोटी खाने वाला बन जाएगा तब आना यहां से चली जाए और चली जाती है जब बच्चा बड़ा हो जाता है गोद में बच्चे को ला रही है बच्चे के हाथ में रोटी का तुकड़ा है घामदिया आ रही है तुकड़ाई उया है करे निभी सुलथा झाल्चार मारई विए भी में बैठे वे हैं उमर रजियालामा तालाइ मोजूद अवार कर्सिदीख मोजूद है अल्ला की नभी देख रहे है और रद बच्छे को उठाते होए लेकर आ रहे है उ गुनाह के लिए वो नौ मैने के बाद मैंने का बच्चा पैदा अने के बाद आई अब मैं कहा लड़का जब रोटी क्षाने वाला वन जाएगा तीन साल के बाद फिर आ रही एफ़ गुनाह कि सटीखे से खाया जा रहा है वो आती है आके कहती है अल्ला के नभी मेरा बेटा रोटी खाने वाला हो गया अल्ला के नभी मुझे बताइए मुझे गुना की सजा दे दीजिए मैं चाहिन से रहना चाहती हूँ अल्ला के नभी मुझे वो गुना खाया जा रहा है اللہ کے نبی प्यारे नभी स्वाओं अलिए अलिए उसलम वहां पर से किसी औरत को दाया को बुलाते हैं दाया को बुलाने के बाद खामदिया से कहते हैं इस बच्चे को इस दाये को दे दो ये इसकी परवरिश करेगी जैसे اللہ کے नभी कहते हैं वो बच्चे को दे देती है दे देती है बच्चा रो रहा है बिलत रहा है मां से छूट के बच्चा चाहता है कि मां के पास आए लेकिन मां बच्चे की तरफ नहीं देखती अल्ला के नभी कहती है ऐ घामदिया तेरी मम्ता कहा गई बच्चा रो रहा है तू बच्चे की तरफ नहीं देख रही है तो खामनिया कहते है ऐए अल्ला के नभी मुझे बच्चे की पर्वा नहीं है मुझे बता दीजिए कि मेरी सजा क्या है मुझे सजा दीजिए अल्ला के नभी मैं तौबा करना चाहती हूँ इस गुना की सजा मुझे बता दी थी ती गामदिया की तरफ ला के नभी देखते हैं और उपके ला के नभी कहते हैं गामदिया तुझको संसार कर दिया जाएगा गामदिया को पत्थरों से मारके संसार किया जाएगा तेरी सजा यही है गामदिया प्रविश स्वालों लिए जैसे ही कहते हैं बाज रिवायतों में आता है खामदिया खुद पत्थरे जमा कर रही है बाज रिवायतों में आता है पिर उसके बाद खामदिया को एक मैदान में खामदिया को मंटी खोद कर उसमें आदेधर से गामदिया को उसमें मान दिया जाता है तमाम लोग आते हैं पत्थर से मार रहे हैं वहाँ पर खालिग बिन वलीद भी रहते हैं और अल्ला के नभी देख रहे हैं अल्ला के नभी भी वहाँ पर मौझूद हैं अव्लाइक नभी चादरगों के तमाशा देख रहे हैं वहां पर प्ततर ढहा सिनकार अधैने जिसे गिर मेरे गिरा उकरे आइड जिसके खालत करते हैं घिते हैं गंदी औरत का खुन मेरे आंग पे गिरा है haut की एंगते है आ ए खालग तूम को नहीं मालूम गामदिया ने ऐसी तौबा किये इसने ऐसी ہے तौबा किये मदीने के तमाम लोग अगर इसकी तौ तौबा में तौबा करेंगे तो Allah तबार उसकी तौबा को खूमूल कर लेगा। गामदिया निए इसी तौबा की आ खालिद, तुम मत कहो के गामदिया का खून खुराब है खालिद। अल्ला के नभी महाँ पर तैड़ते हैं तोड़ी देर के बाद गामदिया का इंतिखार हो जाता है गामदिया को संसार कर दिया जाता है मतलब क्या है दोस्तो हम तो कई जिना करते हैं गई कामे कर रहे हैं जाय कि भाई ने का ये निस्टर्स जिना के उसमें मुटिला हो चुके हैं लेकिन हम लोग तौबा नहीं करते तमाम लोगों को तौबा करने की अजासत है मरने के हम तौबा करते हैं तो अल्ह ताला हमारी तौबा को खुबूल करते हैं क्यों वो वाख़ा हमारे पास नहीं है कि एक जानिया औरत ने तौबा की और एक गुत्ते को त्यासे गुत्ते को पानी पिलाया اللہ تعالیٰ ने इसकी तवबा को खुबूल कर लिया और اللہ تعالیٰ ने इसको चटनत देगी तमाम लोगों को तवबा करने की जरूरत दे اللہ تعالیٰ बड़ा रह्मान और रहीम है मेरे ख्याल से आपका जवाब मुकमिल हो चुका है जजाते ल्ला खेर इन्हीं बात उनकी साथ मैं अपनी बात को फ़तन करते हैं यहां हम सवाल और जवाबात के निशिश खत्म करते हैं एक जवाब एक सवाल भाईयों की जनेश से लिया जाएगा बात करते हैं और डर रहा तहवा होता, तहवे के बाद एक पर भगा कर लिए कि भई हम जो है उस निकी दिकी तरह प्रट जाएगे दुबारा उस उस गुछ गुणा पर नहीं पर नहीं दरेंगे, तो इंशाल्ला वो अल्ला को पॉफिर देगे, तो इस अल्ला को यह एलान करना चाहता हू कि अलिफ फांडेशन के हफ़ावारी प्रोग्राम के अपडेट्स आपके रिजिस्टर मोबाइल नमबर्स पर सेंट कर दिये जाएंगे, अगर आप अलिफ फांडेशन के अपडेट्स यानि इसलामिक मैसेजर्स, पोस्टर्स, वाल पेपर और शॉर्ट विडियो ग्लेप अपने वाट्स अप पर रिसीब करना चाते हैं, तो डीटेल्स नोट कर सकते हैं, इस हौल से बाहर निकलने के बाद लेप साइट पर आपको एक वाल पोस्टर दिखेगा, वहां से आप पॉर्टर डीटेल्स हासिल कर सकते हैं, लेडिस भी अपने हौल में पोस्टर से अपना खींती वक्त निकाल कर हमारी दावत को खुबूल की और हमें अपनी खींती नसीछतों से नवाजा है और आप तमाम भाईयों और बहनों का भी शुक्री आदा करता हूं कि आपने हमारी दावत को खुबूल की और इस प्रोग्राम में शिर्कत की और एक एलान करना चाहता हूँ रमजान में छे टॉपिक्स हम कवर करने का इरादा किये हैं और हर टॉपिक इंशालला पांच दीन तक चलेगी मैं टॉपिक्स के नाम आपको बनाना चाहूँगा पहला टॉपिक है कितादुत तौहीर दूसरा है अर अहीखल मक्तूम तीसरा उसूल उद्दीन चहता उसूल सलासा पांच वा उसूल दावा और छटा उसूल उसूल अलफिक्स ये छे टॉपिक्स इंशालला रमजान में मुकमल किये जाएंगे इसी अलिफ आफिस पर और हर टॉपिक इंशालला पांस दिन तक चलेगा इस टॉपिक्स ये सारे टॉपिक्स इंशालला शेख इसलाम मदिनी के जरीए से आपको बताया जाएगा जो 1982 में ग्रैटुएशन किये हैं जामिया इसलामिया मदिना तयवा से और जिन्हें पैंतिस साल का एक्सपिरियंस है टीचिंग में और इन्होंने स्पेशलाइजेशन हासिल की है उसूलुद दीन और उसूलुद दावा में तो आप तमाम भाईयों और बहनों से गुजारिश करता हूँ कि आप रमजान में इन प्रोग्रम्स में शीर्कत करें जयता चीर्जादत में शीर्कत करें और इन टॉपिक्स का भरपूर पायदा उठाए इल्म हासिल करके जाएए यहाँ से और इसके ताइफिसे रहेंगे 5 13 से इत्तार तक इत्तार यहां पर प्रवाइ्ट किया जाएगा इफ्तार के बाद आप बबरी सला के बाद आप यहां से जा सकते हैं जजाक अल्ला खैर, सुभानक अल्लाहुमा वभी हम दिका अश्यदु अल्लाह इल्लाह इल्लाह अंता अस्तफिरुका वातू हुले असलाम हुले